नमस्कार, आपका स्वागत है। हमारे द्वारा किए गए कार्यों से ही हमें पाप और पुण्य की प्राप्ति होती है। एक मनुष्य अपने जीवन काल में केवल पुण्य कर्म करके ही स्वर्ग की प्राप्ति कर सकता है, लेकिन अज्ञानता के कारण वह ऐसे कई कार्य करता है जिस कारण से उसका पाप का घड़ा भरने लगता है और उसे नरक की सजा भुगतनी पड़ती है। दोस्तों, अज्ञानता में किए गए कार्य देवी देवताओं को क्रोधित करते हैं। अज्ञानतावश किए गए कार्य हमारे निजी जीवन से संबंधित होते हैं। ये निजी कार्य हमारे खान पान, दैनिक दिनचर्या, स्त्री संभोग तथा वस्त्रों से संबंधित हो सकते हैं। हमारे पद्म पुराण में भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि मनुष्य के वस्त्र उसके चारित्र्य को प्रदर्शित करते हैं। ये वस्त्र मनुष्य के बल, यश, संपत्ति और तेज का प्रतीक होते हैं। भगवान श्री कृष्ण के अनुसार मनुष्य को अपने जीवन में तन को ढकने वाले वस्त्रों का सदैव सम्मान करना चाहिए। उसे कभी भी ये चार काम निर्वस्त्र होकर नहीं करने चाहिए। जो मनुष्य निर्वस्त्र होकर ये चार काम करता है उसे मृत्यु के पश्चात नरक में ही जाना पड़ता है। ऐसे मनुष्य का साथ देवी लक्ष्मी भी छोड़कर चली जाती है और उसे जीवन भर दरिद्रता का सामना करना पड़ता है। जो महिलाएं ये चार काम निर्वस्त्र होकर करती है उसका चारित्र्य नष्ट हो जाता है, उसके पति के जीवन पर संकट आ जाता है और ऐसी महिलाएं दुर्भाग्यशाली बन जाती है। इसलिए मनुष्य को सदैव ही ध्यान में रखना चाहिए कि उसे निर्वस्त्र होकर ये चार काम कभी नहीं करने चाहिए। आपको ये चार काम भले ही साधारण से लग सकते हैं, लेकिन निर्वस्त्र होकर इन चार कार्यों को कभी नहीं करना चाहिए। तो चलिए जान लेते हैं उन चार कार्यों के बारे में। सबसे पहली बात, भगवान श्री कृष्ण पहला कार्य बताते हुए कहते हैं कि मनुष्य को कभी भी निर्वस्त्र होकर स्नान नहीं करना चाहिए। शास्त्रों में जल को वरुण देवता कहा गया है। साथ ही स्नान करने वाले जल को गंगा जल के समान माना जाता है। निर्वस्त्र होकर स्नान करने से देवी देवताओं का अपमान होता है। स्नान करते वक्त शरीर पर एक वस्त्र अवश्य धारण करना चाहिए। बिना वस्त्र के स्नान करने से पितृ देवता असंतुष्ट हो जाते हैं। साथ ही ऐसी भी मान्यता है कि संसार में विचरण करने वाले प्रेतादि आत्माएं मनुष्य के स्नान करने के पश्चात उसके वस्त्रों से निकलने वाले जल का ही पान करते हैं, क्योंकि उन्हें श्राप मिला हुआ है कि वे शुद्ध जल का पान नहीं कर सकते। इसलिए जिस स्थान पर मनुष्य स्नान करते हैं उनके वस्त्रों का जल पीकर उनकी आत्मा को शांति प्राप्त होती है। इसलिए जो भी मनुष्य निर्वस्त्र स्नान करता है उस पर ये अतृप्त आत्माएं अत्यंत क्रोधित हो जाती है और उसके जीवन में प्रवेश कर लेती है, जिससे उसके जीवन में दुर्भाग्य आने लगता है। खासकर महिलाओं को निर्वस्त्र होकर कभी स्नान नहीं करना चाहिए, अन्यथा उसके मृत परिजन अथवा पितृगण उससे रुष्ट हो जाते हैं और उसे पितृदोष का सामना करना पड़ता है। निर्वस्त्र स्नान करने वाली महिलाओं से माता लक्ष्मी अत्यंत रुष्ट हो जाती है और उसके घर का त्याग करके चली जाती है। दूसरा कार्य बताते हुए श्री कृष्ण कहते हैं कि कभी रात्रि में सोते समय निर्वस्त्र होकर सोना नहीं चाहिए। रात्रि के समय हमारे पितृगण और चंद्रदेव हमारे ऊपर विराजमान होते हैं। रात्रि के समय हमारे शरीर से निकलने वाली ऊर्जा को वे ग्रहण करते हैं। रात्रि में अगर आप निर्वस्त्र सोते हैं और आपको पितृगण और चंद्र देवता ऐसी अवस्था में देख लेते हैं तो वे क्रोधित हो जाते हैं। शास्त्रों में कहा गया है कि पितरों के क्रोधित हो जाने पर परिवार पर बड़ी समस्याएं और विपत्ति आती है, इसलिए हमें कभी भी रात्रि में निर्वस्त्र होकर सोना नहीं चाहिए। तीसरी बात, तीसरा काम बताते हुए भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि मनुष्य को निर्वस्त्र होकर आचमन और तर्पण ऐसे कार्य नहीं करने चाहिए। आचमन और तर्पण देवताओं के अमृत से भी शुद्ध होते हैं। आचमन और तर्पण को निर्वस्त्र होकर करने वाले मनुष्य के सभी पुण्य कर्म नष्ट हो जाते हैं। जो मनुष्य आचमन और तर्पण निर्वस्त्र होकर करता है, वह मनुष्य मृत्यु लोक में जीवन और मरण के चक्र में घूमता रहता है। वह मनुष्य संसार की सभी विपत्तियों और दुखों से घिरा हुआ रहता है। चौथा कार्य बताते हुए भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि मनुष्य को निर्वस्त्र अथवा अर्धनग्न होकर भोजन नहीं करना चाहिए। अन्न का सम्मान सभी देवी देवता करते हैं। अन्न को पर ब्रह्म कहा गया है। अर्धनग्न होकर अथवा निर्वस्त्र होकर भोजन करने से ऐसा भोजन प्रेतात्माओं को प्राप्त होता है। जो मनुष्य निर्वस्त्र होकर भोजन करता है, वह मनुष्य अवसाद और कुंठा से ग्रासित हो जाता है। ऐसे व्यक्ति के घर में कभी भी माता अन्नपूर्णा निवास नहीं करती है, जिस कारण से घर में दरिद्रता और निर्धनता का वास होने लगता है। साथ ही ऐसे मनुष्य के धन और मान सम्मान दोनों की हानि होती है। तो दोस्तों, इस प्रकार से पद्म पुराण में भगवान श्री कृष्ण ने इन चार कार्यों के बारे में बताया है जो निर्वस्त्र होकर नहीं करने चाहिए, अन्यथा मनुष्य के जीवन से सुख समृद्धि चली जाती है और उसे दरिद्रता का सामना करना पड़ता है। उम्मीद है आपको यह जानकारी अच्छी लगी होगी। वीडियो को लाइक जरूर करें और कमेंट में जय श्री कृष्ण अवश्य लिखें। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें। आप सभी का धन्यवाद।